लोकसभा चुनाव में जेबीकेएसएस ने दमदार एंट्री की है, अपनी मौजूदगी दर्ज करवाई है और अपने वजूद का एहसास करवाया है। जहां-जहां से उनके कैंडिडेट थे उन्होंने चुनावी समीकरण को कहीं ना कहीं से इफेक्ट किया है और उसका नेतृत्व कर रहे हैं जयराम महतो, जिनको उनके समर्थक tiger जयराम महतो भी कहते हैं। इस वक्त हमारे साथ हैं, उनसे सीधे बातचीत करते हैं कि आगे इनका आउटफिट क्या करने जा रहा है, किस तरह से जो है आगे का इनका पॉलिटिकल सफर होगा, पॉलिटिकल जर्नी होगा। जयराम जी, ये बताइए कि आप लोगों ने एक दमदार एंट्री की और अगर मैं गलत नहीं हूं तो परहैप्स ये आपका पहला था ना चुनाव जो आप लड़ रहे हैं, इसके पहले कोई चुनाव आपने लड़ा नहीं?
बिल्कुल पहला चुनाव था, कोई चुनाव नहीं, कोई मुखिया का चुनाव नहीं, छात्र एक मॉनिटर का चुनाव हम लोग नहीं लड़े हैं, कोई चुनाव नहीं लड़े हैं।
हाँ हाँ हाँ, इस बार कितने कैंडिडेट लड़े थे और हर जगह लगभग एवरेज एक लाख से ज्यादा वोट है।
आ, हमारी एक लाख से ज्यादा वोट हर जगह मिले, आठ कैंडिडेट थे, लगभग सवा आठ लाख टू साढ़े आठ लाख के बीच हमारा वोट आया है।
हम्म
और जिस कंस्टिट्यूंसी से हम लड़े थे giridih लोकसभा, वहाँ तीन लाख सैंतालीस हजार तीन सौ बाईस वोट पड़े।
हम्म थर्ड थर्ड पोजीशन पे।
हाँ, तीसरा पोजीशन रहा, मेरा वोट परसेंटेज रहा सत्ताईस दशमलव पाँच, जो दूसरे स्थान पे थे उनका था उनतीस और जो जीते उनका चौंतीस की पैंतीस था।
हम्म तो ये क्या इश्यूज को लेकर आप अपने पॉलिटिकल जर्नी को आगे बढ़ा रहे हैं, क्या यूएसपी है, क्या एजेंडा रहेगा?
देखिए, इस पॉलिटिकल हम लोग एक साफ सुथरा पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, क्योंकि चूंकि ये मेरा मानना है कि आ, एक नारा है कि अपना अपना करो सुधार तभी मिटेगा भ्रष्टाचार।
हम्म और एक अपना पार्टी का फुल फॉर्म भी आप बता दीजिएगा।
आज अगर हम इन आज झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति तो हमारा एक संगठन है, हमारी पार्टी आ, झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के नाम से रजिस्टर्ड रजिस्टर्ड हो ही जाएगी।
हाँ
तो हमारा जो एजेंडा ये स्पष्ट है कि आज जनता और नेता के बीच बहुत दूरी है।
हम्म हम्म हम्म
नेता लाख खड़ा होकर बोले हम मजदूरों का नेता हैं, हम किसानों का मसीहा हैं, लेकिन ठीक उसके विपरीत उसका व्यवहार होता है, उसका आचरण होता है, उसका रहन सहन होता है। तो इन चीजों को हम लोगों ने जनता के बीच रखा। क्योंकि देखिए, समस्या का समाधान सदन में होता है, समस्या का समाधान समाधान कहीं ना कहीं आ, कानूनों के माध्यम से होगा, और वो कानूने बनाने वाले लोग अगर जनता के साथ कनेक्ट नहीं रहेंगे, जनता के बारे नहीं सोचेंगे, तो इस देश का उत्थान नहीं होगा। तो इसीलिए हम लोगों ने सबसे पहले इस बात को कहा था कि अगर हम लोग लोकसभा का चुनाव हमारे प्रत्याशी जीतेंगे तो हम लोग सेवेंटी फाइव परसेंट अपनी सैलरी जो संसद की होगी, जो वो भी हम लोग जनता के बीच डोनेट करने का काम करेंगे।
हम्म
हम लोगों ने एक बिल्कुल एक क्रांतिकारी विचार हम लोग लेके आए हैं कि हम लोग का जो प्रत्याशी होगा, चुनाव जीतने से पहले उसका झारखंड का चार जिला में खेती बाड़ी जमीन हो सकता है, लेकिन चुनाव जीतने के बाद अगर वह एक एक जगह भी अगर उस चुनाव के पैसे से जमीन खरीदता है और ये सूचना हम तक आती है, तो वो शख्स अगला प्रत्याशी मेरा नहीं रहेगा।
जैसा वाम दल भी करती थी पहले। हाँ। हम्म हम्म
क्योंकि ये चीजें बहुत मायने हैं। मैंने बार बार कह रहा हूं कि जमाना को मत बदलिए, पहले जो नेता है वो खुद को बदलेंगे।
हम्म
और उनके पास इतना धन है ना जी कि अगर खोल देंगे तो भारत देश गरीबी से मुक्त हो जाएगा।
हम्म अच्छा, पूरा स्टेट में आप जो है अपना जो आउटफिट है, पॉलिटिकल आउटफिट, उसका एक्सपेंशन चाह रहे होंगे, एक्सपेंशन कर भी रहे हैं।
लेकिन लोग जो है कहीं ना कहीं ये परसेप्शन बन रहा है या परसेप्शन है कि यहाँ का जो भाषा बोलता है, बेशक वो सौ साल से यहाँ रह रहा हो, तो उनकी भी आवाज आप लोग उठाने जा रहे हैं। जो यहाँ रहता है सबका आप आवाज उठाएंगे, कैसे करेंगे, क्या कैसे आपका जर्नी आगे बढ़े?
देखिए, हमारी जर्नी यहाँ के मुद्दों को समाधान करने को लेकर बढ़ेगी और हम लोग बिना किसी पद में रहकर बहुत सारे मुद्दों पर लड़े हैं और उन मुद्दों का समाधान करने में सक्षम रहे हैं।
हम्म।
और जब हम लोग सक्षम रहे हैं तभी जनता का एक आदेश आया कि अगर आप लोग धरना में बैठकर समस्याओं का समाधान कर पा रहे हैं, आप धरने में बैठकर वीसीसीएल सीसीएल के गलत नीतियों के खिलाफ लड़ पा रहे हैं, तो अगर आप लोग मेन स्ट्रीम में जाके लड़ेंगे तो बेहतर होगा।
तो मेन स्ट्रीम, मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स है। अच्छा।
और इसीलिए चूंकि देखिए झारखंड की परिस्थितियां ऐसी हैं कि हमें मेन स्ट्रीम में आने की आवश्यकता भी है, चूंकि आज बोल्ड लीडर हमारे पास नहीं है।
हम्म। हम्म।
आज देख सकते हैं हमारे पास बोल्ड लीडर नहीं होने के कारण आज देखिए बिहार के नेता गए, उन्होंने डिमांड किया कि हमें स्पेशल स्टेटस चाहिए।
स्टेटस चाहिए,
आप आंध्र प्रदेश के नेता ने डिमांड किया हमें स्पेशल चाहिए, लेकिन झारखंड के नेता जब सरकार में नहीं रहते हैं तो लंबी लंबी बातें करते हैं, जब सरकार में आ जाते हैं तो स्पेशल कुछ नहीं दिखता है, मुद्दों को भुला जाते हैं।
तो यहाँ के मुद्दों को भुला देते हैं। अच्छा।
तो इसीलिए हम लोग का उदय भी हुआ। देखिए सबसे पहली बात, लोगों ने आठ लाख वोट को देखा, लेकिन क्यों आया इस पर किसी ने चर्चा नहीं किया कि एक साल हम लोग का अभी हुआ नहीं था और हम लोग कैसे आए, इस पर किसी ने चर्चा नहीं किया।
हाँ। हाँ। हम्म।
इस, हाँ, इसका कारण यही था कि जो जनता है वो इनको नकार चुकी है।
मतलब स्ट्रांग बॉन्डिंग है, लोगों से कनेक्ट है। हम्म। हम्म।
जनता जो वो विकल्प चाह रही है और एक ऐसा विकल्प चाह रही है, वो साफ सुथरा विकल्प चाह रही है।
कोई नया विकल्प खोज रही है, आपको ऐसा लगता है? हाँ।
जनता पैसा नहीं मांग रही है, जनता पैसा दे रही है। आप चलिए मेरे साथ, मैं आपको ग्राउंड रिपोर्टिंग करवाऊंगा। आज भी मुझे लगता है हर एक पंचायत में किसी महिला के घर में एक क्विंटल चावल है, किसी के घर में एक क्विंटल आलू है, किसी घर में एक क्विंटल प्याज है।
मतलब स्वतः वो लोग जुड़ रहे हैं आपसे।
सो तो जोड़े हैं और उसको आप बेचिए और अपना चुनाव के लिए पैसा इकट्ठा कीजिए और झंडा बैनर में खर्चा कीजिए।
हाँ। मतलब क्राउड फंडिंग टाइप से वो कर रहे हैं और आपसे जुड़ रहे हैं।
क्राउड फंडिंग विदेशों में जो लोग विदेशों में हैं, लगभग लाखों प्रवासी मजदूर हमारे रहते हैं कुवैत में, सूडान में, सऊदी में, सिंगापुर में, मलेशिया में, दुबई में, वहां से भी लाखों रुपए क्राउड फंडिंग के माध्यम से पहुंचे हैं।
हम्म।
यानी जनता उब चुकी है इनके पॉलिटिक्स। अगर जनता नहीं उबती तो अपना पैसा खर्चा कोई नहीं करती भैया। आप पैसा दो या ना दो, पैसा खर्चा करके हमें चुनाव लड़ा रही है।
तो आ, आगे, आगे, आगे का क्या प्लान है? तीन राज्यों में विधानसभा चुनाव भी होना है, आ, चार राज्यों में, महाराष्ट्र हुआ, हरियाणा हुआ, झारखंड भी उनमें से एक है। तो आप लोग अब आगे किस तरह से शेप अप कर रहे हैं अपने आप को, गेयर अप हो रहे हैं आगे के राजनीति के लिए, मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स के लिए?
देखिए, सबसे पहले हम लोग एक अपनी जो टीम है उसको व्यवस्थित करना चाहेंगे, क्योंकि हम लोग चुनाव हार गए बहुत नजदीक से एक लोकसभा, तो इसका रीजन ये था कि हमारी एक व्यवस्थित टीम नहीं थी जो स्ट्रेटजी को प्लान करे, उसको डिजाइन करे और उस पर काम करे।
हम्म। हम्म।
वह क्या था कि जो भी करना था मुझे ही करना पड़ता था। मैं अपनी आ, पार्टी का प्रत्याशी भी था, नेता भी मैं था, प्रवक्ता भी मैं था, वक्ता भी मैं था और रिसर्च करने वाला भी मैं था। तो ये इन चीजों की भारी कमी रही, जिस कारण अगर ये चीजें अगर मेरे पास एक टीम होती, मेरा एक चैनल होता, तो चुनाव को हम लोग जीत जाते।
विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं आप लोग दमदार तरीके से?
हाँ, विधानसभा चुनाव लड़ेंगे, दमदार तरीके से लड़ेंगे और बहुत मजबूती के साथ चुनाव लड़ेंगे। इस राज्य में तीसरे विकल्प के तौर पे चुनाव लड़ेंगे।
क्या कितना प्लान किया है, कितने सीटों पे प्रत्याशी पर?
लगभग पचास प्लस पचास प्लस सीटों पे चुनाव हम लोग लड़ेंगे।
पचास सीटों पे। और झारखंड का अलग अलग कोना होगा वो।
बिल्कुल बिल्कुल। झारखंड का अलग अलग कोना होगा, हर एक हम लोग पांचों प्रमंडल को टच करेंगे।
हमसे बात करने के लिए बहुत धन्यवाद।
जी आपका भी धन्यवाद।
अब इनका जो है साफ तौर से एजेंडा है कि अगर ये लोग मौका मिलता है तीसरे विकल्प के तौर पे उभरेंगे, और ये साफ तौर से कह रहे हैं कि जैसे आइडियली जो है जो पैसा इनको तनख्वाह भी मिलता है, अगर मौका मिलता है तो पचहत्तर परसेंट उसका डोनेट किया जाएगा आम लोगों के लिए। क्राउड फंडिंग से आएंगे, मतलब जनता से ही आएंगे। और डेमोक्रेसी के जो असल मायने होते हैं कि government for the people, of the people, by the people, उसी को स्ट्रिक्ट करेंगे, उसी को अबाइड करेंगे और जनता में ही जो पैसा आएगा उसी सोसाइटी को वापस करेंगे। जो इन्होंने यहाँ से पाया उसी को कुछ वापस करना चाहते हैं जयराम महतो। कैमरामैन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, रांची, आज तक।